कांग्रस के नर्म निर्वाचित रास्टिय धक्ष राहुल गांधी की ताज पोशी पर जहां हिमाचल कांग्रस में नई उर्जा का संचार होने की बात कही जा रही है तो वही बीजेपी खेमे में राहूल गांधी की ताज पोशी को लेकर परिवारबाद को बढ़ावा देने के लिए बियानवाजी की जा रही है राहूल गांधी की ताज पोशी पर हमीरपुर में बीजेपी और कांगरस दोनों आमने साहने आगे हैं कांगर्स परदेश प्रवक्ता प्रेम कौशल ने ताज पोशी पर राहुल गांदी को हिमाचल कांगर्स की ओर से बधाई दी और उमीद जताई कि अब कांगर्स में नए रक्त का संचार होगा तो वहीं बीजेपी के प्रदेश सची बीजेपाल सोहारू ने राहुल गांदी की ताज पोशी पर चुटकी लेते हुए कहा कि इस ताज पोशी से बीजेपी को कोई फरक नहीं पड़ेगा परदेश कांगर्स प्रबक्ता प्रेम कौशल ने कहा कि राहूल गांदी के रास्टे धक्ष बनने पर कांगर्स कारेकरता भारी स्था में है और राहूल गांदी की नेतिते में देश में कांगर्स पार्टी पूने स्थापित करेगी और फांसी वाजी ताक्तों को ख़तम करेगी आज उनकी तरफ एक उम्मीद भरी नजर से देख रहा है और कांगर्स कारे करता जो हैं आज उनके अध्यक्ष बनने से भारी उत्सा में हैं और उनके अंदर नए जोश और खून का संचार हुआ है और सबको विश्वास है के राहल गांदी के प्रक्तिशीर और गतिशीर ने रितित्यों में कांगर्स पार्टी जो है वो हिंदोस्तान के अंदर उन्हें अपने आपको स्ताफित करेगी और जो फासी बादी ताक्ते हैं हिंदोस्तान के अंदर उन ताक्तों को प्रास्त करे बीजेपी के गड़ हमिरपुर में बीजेपी परदेश सचीप बीजेपाल सहारू ने राहल गांदी की ताज पोशी को परिवारबाद की परभाशा दिए और कहा कि ये तो पहले से ही तैय था कि राहल गांदी राष्ट्य धक्ष बनेंगे उन्होंने कहा कि कांगर्स हमेशा से परिवारबाद को बढ़ावा देते आई है और इसका कोई भी फर्क बीजेपी और देश में हो रहे है चुनाबों पर नहीं पड़ेगा क्योंकि बीजेपी बिकास के नाम पर बोट मांगती आई है रहुल गंधी का अध्यक्ष बरना परिवारबाद को बढ़ावा देन की बात को साबित करता है जब कि भादि जन्ता पार्टी में बियनकों सकता है इसमे राहुल गंदी ही अध्यक्ष परिखे बनेगे और आने वाले समय में इसी प्रिवार कोई ना कोई सीदस्य दस्य कॉंग्स परिखे बने गा जबकि भाती जन्ता पार्टी में बिलकुल भिविन है हमारे जो राष्टि अधहक्ष हैं अमित्शा जी वो एक बूत स्तर के कारे करता रहे हैं बूत के अधहक्ष रहे हैं और मंदल के भी अधहक्ष रहे हैं और इसमें कोई बड़ा हमें आश्चरे नहीं हुआ कि राहूल गांदी का नॉमिनेशन सिर्फ एक ही विक्ति ने नॉमिनेशन फाइल किया और वो राश्टी अध्यक्ष बने तो इस सब चीजें बताती हैं कि परिवार बाद कोई लोग बढ़ावा देते हैं जोकि भारती ज जंता पार्टि को कोई नुकसान होने वाला नहीं है सुनिय गांदी जी अध्यक्षटी चैरावल गंदी जी अध्यक्षमने इस से भारी जंता पार्टी को कोई फर्क ने पढ़ेगा भारती जंता पार्टी एक ही मुद्दे grieving चुणाब लड़ रही है और पूरे देशवर में विकास के नाम पर हम विकास करवा रहे हैं और लोगों से वोट मागने हैं और लोग हमें भरपूर समर्थन दे रहे हैं